Early experience and later development की बात करें तो एक क्वेश्चन अराइज होता है कि how permanent are the effects of early stimulation और डिप्रिवेशन। तो as far as motor skills की बात करें तो अर्ली एक्सपीरियंसेस जो हैं उनके कोई लास्टिंग इफेक्ट नहीं होते मोटर स्किल्स पे। जैसे कि चिल्ड्रन जो थे ईरानियन ऑर्फनेज से जो कि अडॉप्ट किए गए थे before the age of two, उन्होंने बहुत जल्दी जो है जो उनके गैप्स आ रहे थे उनकी development में उनको जल्दी अटेन कर लिया था और उनकी लेटर ऑन एक नॉर्मल development हुई थी according to Dennis in 1973। Infants जो एक Indian village, isolated Indian village के हैं, वो अपने बच्चों को जो है वो एक साल तक एक ऐसे हट में रखते हैं जिसके अंदर खिड़की भी नहीं होती, क्योंकि अकॉर्डिंग टू their belief बच्चा जो है वो शुरू के एक साल में हवा से या धूप से बीमार हो सकता है, जिसकी वजह से उनको बहुत लिटिल अपॉर्चुनिटी मिलती है टू क्रॉल, या अपने उनके पेरेंट्स जो हैं वो ज़्यादा उनके साथ खेलते भी नहीं हैं जस्ट because कि वो बीमार ना हो जाए। जब ये बच्चे जो होते हैं अलाउ किए जाते हैं टू लीव देयर हट्स, तो ये बहुत पीछे होते हैं as compare to those American children who are rearing at their homes. लेकिन वो उनको कैचअप कर लेते हैं at the age of three और वेल कोऑर्डिनेटेड होते हैं, जैसे कि यूजली नॉर्मली बाकी बच्चे होते हैं। अगर हम दूसरे एरियाज़ ऑफ development की बात करें जैसे कि लैंग्वेज एबिलिटी हो गया, इंटेलेक्चुअल स्किल्स हो गया और इमोशनल development हो गया, तो ये जो है ये इसकी अर्ली डिप्रिवेशन जो होती है वो अफेक्ट करती है और ज़्यादा लॉन्ग लास्टिंग होती है। वो बच्चे जिनकी लर्निंग अपॉर्चुनिटीज़ जो होती हैं वो रिस्ट्रिक्टेड होती हैं ड्यूरिंग द फर्स्ट टू और थ्री इयर्स ऑफ लाइफ, उनको इनकरेज ना किया गया हो या उन्होंने इन्वायरमेंट को एक्सप्लोर ना किया हो, वो बहुत पीछे हो रह जाते हैं एज़ कंपेयर टू दोज जिन्होंने ये सारी अपॉर्चुनिटीज़ को अवेल किया हो और अपने आप को इम्प्रूव किया हो, आइदर इट्स इन लैंग्वेज और इंटेलेक्चुअल स्किल्स। और ये जब स्कूल में एंटर होते हैं तो ये कैचअप नहीं कर पाते उन बच्चों को जिन्हों जिन्हें नॉर्मल अपॉर्चुनिटीज़ मिली हों to to improve themselves in the developmental stages. तो इस चीज़ को देखने के लिए कि स्टिमुलेटिंग इन्वायरमेंट जो है अर्ली ईयर्स में फॉर लेटर इंटेलेक्चुअल development कितना इम्पॉर्टेंट है, एक क्लासिक स्टडी की गई थी by Skeels and Dye in 1939 और उसके अंदर ग्रुप ऑफ ऑर्फन चिल्ड्रन लिए गए थे जिनकी जो development थी दो साल की उम्र में वो इतनी रिटार्डेड थी कि उन्हें किसी ने भी अडॉप्ट नहीं किया क्योंकि वो कंसिडर नहीं किए जा रहे थे एज अडॉप्टेबल, जिसकी वजह से उन्हें ट्रांसफ़र किया गया था एक इंस्टीट्यूशन जो कि मेंटली रिटार्डेड लोगों का था। और उस इंस्टीट्यूशन में हर एक बच्चा जो था वो एक माइल्डली रिटार्डेड गर्ल को दिया गया था जो कि उसकी surrogate mother as a surrogate mother जो थी वो एक्ट कर रही थी। तो उसके अंदर था वो फैसिलिटीज़ जो थी वो ज़्यादा थी as compare to that orphanage. तो उसमें वो ज़्यादा बच्चे जो थे वो ज़्यादातर टाइम जो थे वो गुजार रहे थे खेलने में, बात करने में, और इनफॉर्मली वो सरोगेट मदर्स जो थी वो उन्हें ट्रेन कर रही थी। इसके साथ साथ उन्हें लिविंग क्वार्टर्स जो थे उनके वो स्पेशियस थे और उनमें बहुत टॉयज़ थे, जिसकी वजह से जब वो वॉक करने लग जाते थे तो उन्हें नर्सरी स्कूल में डाल दिया जाता था जहाँ और ज़्यादा प्लेइंग मटेरियल्स होते थे और स्टिमुलेशन जो थी वो प्रोवाइड की जाती थी। After a period of four years ये एक्सपेरिमेंटल ग्रुप जो था इसने एवरेज गेन शो किया था अपने इंटेलिजेंस का जो कि 32 I Q points था, वेयर एज जो कंट्रोल ग्रुप था जो रहे थे ऑर्फन एज में और वो इधर इंस्टीट्यूशन में नहीं आए थे, उन्होंने लॉस शो किया 21 पॉइंट्स का। फॉलो अप स्टडी जो थी वो की गई आफ्टर ट्वेंटी इयर्स इन दोनों ग्रुप्स पे। तो वो ग्रुप जिन जो एक्सपेरिमेंटल ग्रुप था वो अपनी नॉर्मल ज़िंदगी गुजार रहा था, वो हाई स्कूल गया, वो सेल्फ सपोर्टिंग थे, उन्होंने शादी की and they were living a healthy life. In contrast वो ग्रुप जो कि कंट्रोल ग्रुप था जो कि ऑर्फनेज में रहा, वो जो था वो थ्री ग्रेड से आगे नहीं जा सका और सेल्फ सपोर्टिंग नहीं था और एक हेल्दी लाइफस्टाइल या हेल्दी लाइफ वो नहीं गुजार रहे थे। लेकिन ऑल्दो जो नंबर ऑफ सब्जेक्ट्स था स्टडी में वो बहुत कम था, लेकिन ये इस चीज़ को इंडिकेट कर रही है कि स्टिमुलेटिंग अर्ली इन्वायरमेंट जो है वो लेटर इंटेलेक्चुअल development के लिए कितनी इम्पोर्टेंट है। यानी वो बच्चे जिनको स्टिमुलेटिंग इन्वायरमेंट मिला उन्होंने ज़्यादा प्रोग्रेस किया और वो ज़्यादा उन्होंने अपने आप को इम्प्रूव किया, उनकी ज़्यादा हेल्दी development हुई एज़ कंपेयर टू दोज जिनको इतने स्टिमुलेशंस या इतने एक्सपोजर्स नहीं मिले फॉर देयर हेल्दी development.